नमस्ते बच्चों, आज हम पाठ क्रमांक दो, पत्ते के नाम इसकी पुनरावृत्ति करेंगे, रिवीजन करेंगे। शब्दार्थ शब्दार्थ, सरोवर तालाब सरोवर तालाब, छटपटाना तड़पना छटपटाना तड़पना, कोशिश प्रयत्न कोशिश प्रयत्न, उपाय तरकीब उपाय तरकीब, शिकारी शिकार करने वाला, शिकारी शिकार करने वाला, सनसनाना सनसन की आवाज होना, सनसनाना सनसन की आवाज होना। वापस से पढ़ेंगे। शब्दार्थ शब्दार्थ, सरोवर तालाब सरोवर तालाब, छटपटाना तड़पना छटपटाना तड़पना, कोशिश प्रयत्न कोशिश प्रयत्न, उपाय तरकीब उपाय तरकीब, शिकारी शिकार करने वाला, शिकारी शिकार करने वाला, सनसनाना सनसन की आवाज होना, सनसनाना सनसन की आवाज होना। अभी हम प्रश्नोत्तर भी देखेंगे। प्रश्न पहला, प्रश्नों के उत्तर लिखो। प्रश्न पहला, प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहला, बरगद के पेड़ पर कौन रहता था? बरगद के पेड़ पर कौन रहता था? उत्तर, बरगद के पेड़ पर कबूतर रहता था। उत्तर, बरगद के पेड़ पर कबूतर रहता था। दूसरा, कबूतर ने चींटी की सहायता किस प्रकार की? दूसरा, कबूतर ने चींटी की सहायता किस प्रकार की? उत्तर, कबूतर ने एक के बाद एक कई पत्ते तोड़कर पानी में फेंके और उस पत्ते की सहायता से चींटी बच गई। उत्तर, कबूतर ने एक के बाद एक कई पत्ते तोड़कर पानी में फेंके और उस पत्ते की सहायता से चींटी बच गई। तीसरा, चींटी ने कबूतर की सहायता किस प्रकार की? तीसरा, चींटी ने कबूतर की सहायता किस प्रकार की? उत्तर, चींटी ने शिकारी के पैर में काट लिया, इससे शिकारी का निशाना चूक गया और कबूतर तुरंत उड़ गया। इससे कबूतर की जान बच गई। तीसरा, चींटी ने कबूतर की सहायता किस प्रकार की? चींटी ने शिकारी के पैर में काट लिया, इससे शिकारी का निशाना चूक गया और कबूतर तुरंत उड़ गया। इससे कबूतर की जान बच गई। आगे के प्रश्नोत्तर भी देखेंगे।
ये हमने पढ़ा था, अभी हम इसका वाचन करेंगे। पहला, निम्नलिखित वाक्यों को सही क्रम में लिखो। पहला क्या दिया है? चींटी तेजी से दौड़ी। दूसरा, चींटी तुरंत उस पत्ते पर चढ़ गई। तीसरा, चींटियों के बिल में भी पानी पहुंच गया। चौथा, उसने डाल से एक पत्ता तोड़ा और नीचे फेंका। तो इसका सही क्रम क्या है? अभी हम उसका वाचन करते हैं। पहला, चींटियों के बिल में भी पानी पहुंच गया। दूसरा, उसने डाल से एक पत्ता तोड़ा और नीचे फेंका। तीसरा, चींटी तुरंत उस पत्ते पर चढ़ गई। चौथा, चींटी तेजी से दौड़ी। चींटी तेजी से दौड़ी। अभी वापस से पढ़ेंगे हम। पहला, चींटियों के बिल में भी पानी पहुंच गया। दूसरा, उसने डाल से एक पत्ता तोड़ा और नीचे फेंका। चींटी तुरंत उस पत्ते पर चढ़ गई। चौथा, चींटी तेजी से दौड़ी। ये सही क्रम है। प्रश्न दूसरा, सही और गलत का निशान लगाओ। पहला, सरोवर के किनारे पीपल का एक बड़ा पेड़ था। तो ये वाक्य गलत है, तो हमने गलत का निशान लगाया हुआ है। दूसरा, एक चींटी पानी में छटपटा रही है, यह सही है, तो यहाँ पर हमने सही का निशान लगाया हुआ है। तीसरा, कबूतर को चींटी पर दया आई, यह सही वाक्य है। कबूतर को चींटी पर दया आई, सही वाक्य। चौथा, तीर कबूतर की आंख में घुस गया, यह गलत है। चौथा, तीर कबूतर की आंख में घुस गया, यह गलत है। वापस से देखेंगे हम। पहला, सरोवर के किनारे पीपल का एक बड़ा पेड़ था, यह गलत वाक्य है। दूसरा, एक चींटी पानी में छटपटा रही है, यह सही वाक्य है। तीसरा, कबूतर को चींटी पर दया आई, यह सही वाक्य है। चौथा, तीर कबूतर की आंख में घुस गया, यह गलत वाक्य है।